दोस्तों जैसे कि आप सब जानते हैं कि तहलका बैच का पार्ट बाय पार्ट सीरीज आते रहता है, जिसमें आपको फिजिक्स, chemistry, मैथ, हिंदी और इंग्लिश सभी का टेंथ और ट्वेल्थ, स्पेशली क्या तो टेंथ और ट्वेल्थ, इसी दो क्लास का सबसे ज़्यादा आपका इस पर वीडियो मिलेगा, क्योंकि स्पेशली इस दोनों क्लास का गाइड किया जाता है, ठीक है। तो चलिए बिना देरी करते हुए हम अपना तहलका बैच स्टार्ट करते हैं। आज हमारा chemistry का तहलका बैच का अंतिम लेक्चर है objective का, ठीक है। इसके बाद हम सब्जेक्टिव आपको दो से तीन पार्ट में प्रोवाइड कर देंगे। उसके बाद chemistry का तहलका बैच कंप्लीट हो जाएगा और इससे बाहर तीन सौ निन्यानवे objective से बाहर नहीं आएगा। तीन सौ निन्यानवे कहे थे लेकिन आपको साढ़े तीन सौ के ही आसपास हम दे रहे हैं और इतना कम objective में पूरा लड़ाने की गारंटी है, ठीक है। तो चलिए हम बिना समय गंवाते हुए स्टार्ट करते हैं। यानी हमारा प्रथम क्वेश्चन क्या कर रहा है, तो फैराडे का विद्युत विच्छेदन का द्वितीय नियम संबंधित है। तो देखिए फैराडे का विद्युत विच्छेदन का द्वितीय नियम क्या होता है, जो पदार्थ की मात्रा होती है ना वह कैथोड प्लस और एनोड माइनस दोनों पर जो जमा होती है वह क्या होती है, तो उसके समतुल्य भार के क्या होती है, जो समतुल्य भार क्या होता है ई, उसके समानुपाती होती है, ठीक है। तो कैसे लिखते हैं, तो पदार्थ को एम से, ठीक है, पदार्थ की मात्रा को, और समतुल्य किसका, तो समानुपाती किसका, तो समतुल्य भार के, तो एम समानुपाती ई हो जाता है, ठीक है, यानी एम बराबर के ई हो जाता है, तो ई आपका समतुल्य भार हो गया और के क्या हो गया, तो कांस्टेंट हो गया, ठीक है, समानुपाती के जगह, ठीक है। तो देखिए यह पूछ रहा है द्वितीय नियम संबंधित है, तो किसके, देखिए इसमें ऑप्शन थोड़ा इस पीडीएफ में आपको नहीं मिलेगा ए बी सी डी, ऐसे ही चार आप ऑप्शन समझ लीजिएगा जैसे यह दिया हुआ है, ठीक है, क्योंकि ऑप्शन आपका इस पीडीएफ में नहीं रेडी किया गया है, ठीक है, इतना ही इसमें थोड़ा डाउट है, ठीक है। तो देखिए चलिए, मतलब हम ई समतुल्य भार और पदार्थ की मात्रा, तो धनायन के परमाणु पर विद्युत अपघटन के समतुल्य भार पर और ऋणायन के और धनायन के, तो हम क्या आपको बोले थे, तो समतुल्य भार के समानुपाती होते हैं यानी ई के। तो देखिए यहाँ समतुल्य भार कहाँ पर है, तो विद्युत अपघटन के समतुल्य भार पर, यानी ऑप्शन बी जो दो नंबर में दिखा रहा है ना वही इसका समतुल्य भार का ऑप्शन हो जाएगा, यानी जो यह दे रहा है ना यही सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए समतुल्य भार जो बोले उसको क्या बोलते हैं, तो इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट यानी विद्युत रासायनिक सेल भी बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा दो नंबर क्वेश्चन है, दो में क्या बोल रहा है, तो देखिए दो में पूछ रहा है कि निम्नलिखित में कौन द्वितीयक सेल है, तो द्वितीयक सेल किसको, देखिए यह फेमस बहुत क्वेश्चन। देखिए दोस्तों इसमें वैसे क्वेश्चन लिया गया है जो प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, और साथ ही साथ आपको board model question जो इस बार पूछने की संभावना हो हंड्रेड परसेंट वही क्वेश्चन, और आपको इससे बाहर नहीं पूछेगा। आप हंड्रेड परसेंट स्कोर करिएगा, इस चैनल पर आप लोग सभी पार्ट इस वीडियो को देखते हैं तो ठीक है, इसमें कोई आपको डाउट नहीं है। बहुत जल्द इसका सब्जेक्टिव का भी पार्ट हम दो से तीन पार्ट में लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय दोनों को दे देंगे। इसीलिए आप लोग अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, और साथ में अगर आप पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम पर जुड़ जाइए, उसका नाम क्या आप लोग इतना सर्च कीजिएगा bihar board, उसके बाद इस चैनल का नाम, ठीक है, ranker study centre, तो आपको आ जाएगा, ठीक है।
दोनों साथ में आपको करना है, जिसमें चौदह सौ से ऊपर बच्चे ज्वाइन है, ठीक है। तो देखिए आपको निम्नलिखित में कौन द्वितीयक सेल पूछ रहा है, तो यह फेमस क्वेश्चन है, ठीक है। तो कौन द्वितीयक सेल है, तो लेड स्टोरेज बैटरी जो यह है ना, यही आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं, तो नेक्स्ट हमारा कौन सा है, चलिए तो देखिए नेक्स्ट हमारा थर्ड है। थर्ड में पूछ रहा है क्या, तो विद्युत अपघटन के नियम दिए थे, किसने दिए थे, या विद्युत विच्छेदन का, ठीक है। तो देखिए विद्युत अपघटन के किसने नियम दिए थे, तो देखिए आप लोग बताइए, आप लोग का चैट में चैट कीजिए, लेमार्क ने, ओस्टवाल्ड ने, फैराडे ने, या इनमें से कोई नहीं, कौन किए थे। तो देखिए हम आपको बता दें फैराडे ने, फैराडे दो नियम दिए थे, प्रथम नियम और द्वितीय नियम, ठीक है। तो वही तो ठीक है, तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, फैराडे ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट कौन सा है, फोर्थ। फोर्थ में पूछ रहा है कि फैराडे का प्रथम नियम है, मतलब किसके समानुपाती है, ठीक है, या इसका फॉर्मूला क्या होता है। तो देखिए फैराडे का जो प्रथम नियम क्या था, तो उसमें सेकेंड में हम आपको बोले थे कैथोड और एनोड पर जो जमा होता है वह समतुल्य भार के समानुपाती होता है, लेकिन इसमें क्या होता है तो वह आवेश के समानुपाती हो जाता है। क्या, तो पदार्थ की मात्रा जो होती है आवेश के समानुपाती, एम समानुपाती क्यू, क्यू को क्या बोलते हैं, तो आवेश बोलते हैं, ठीक है, और एम को पदार्थ की मात्रा, और यह इसमें भी हो जाएगा कांस्टेंट ले लीजिएगा, समानुपाती हटाकर तो क्या हो जाए, एम बराबर जेड क्यू ले लीजिए, ठीक है, क्योंकि इसमें ऑप्शन में जेड दिया हुआ है, ठीक है, इसीलिए हम जेड लिए, ठीक है। इसको भी वही बोलेंगे समान जो कांस्टेंट है विद्युत रासायनिक संतुलन, ठीक है। तो देखिए इसमें पूछ रहा है कि इसका फैराडे का प्रथम नियम, तो क्या हो जाएगा एम बराबर, और यहाँ पर जेड क्यू हो गया नू, उसके बाद क्या, तो क्यू के जगह पर आप लोग क्या लिख दीजिएगा, तो क्यू बराबर क्या होता है, तो आई टी, आवेश बराबर धारा गुणे समय, ठीक है। तो एम बराबर क्या हो गया, यहाँ जेड तो है ही है तो जेड हो गया, उसके बाद आई टी क्यू के जगह पर लिख दीजिएगा I T Z I T. तो देखिए ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन जो बी आपको दिख रहा है ना, एम बराबर जेड आई टी, यही आपका ऑप्शन सही आ जाएगा। देखिए कि यहाँ पर देखिए हम आपको सॉल्व करके दिखा दिए हैं, ठीक है, यह आवेश के समानुपाती होता था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट कौन सा है, विद्युत रासायनिक तुल्यांक का मात्रक है। तो विद्युत रासायनिक तुल्यांक का मात्रक क्या है, तो आप लोग कमेंट कीजिए जल्दी से। तो देखिए विद्युत रासायनिक तुल्यांक का मात्रक क्या होता है, तो आप सभी लोग जानते हैं विद्युत रासायनिक तुल्यांक का मात्रक, ठीक है। तो इसका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, जो देखिए देखिए इसका केवल ग्राम होता है, यानी ऑप्शन जो आपका ए लोग रहा है ना वही आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, तो फैराडे की इकाई पूछ रहा है कौन है, तो ये अभी इजी क्वेश्चन है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो फैराडे की इकाई क्या होती है, तो बताइए। देखिए फैराडे की इकाई क्या होती है, कूलम प्रति मोल होता है, ठीक है, या आप ऐसे भी लिख सकते हैं कूलम मोल इनवर्स, ठीक है, मोल इनवर्स ऐसे। तो देखिए कूलम मोल इनवर्स यहाँ ऑप्शन सी है, ठीक है, यही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी। यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन में ज़्यादा ऐसे पूछेगा, ठीक है, हम वो ऐसे दे दिए, ठीक है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट कौन सा है कि सेल स्थिरांक की इकाई है। तो सेल स्थिरांक की इकाई क्या होती है, आप लोग कमेंट करके करके बताइए, ठीक है। तो सेल स्थिरांक देखिए सबसे पहले सेल स्थिरांक के फार्मूला क्या होता है, ठीक है, इसका मान प्रतिरोध के नियम से निकाला जाता है, ठीक है, सेल स्थिरांक की। इसकी इकाई क्या होती है, तो सेल स्थिरांक की इकाई जो होती है तो मीटर इनवर्स होती है, ठीक है।
और सेल स्थिरांक इसकी इकाई हो गया मीटर इनवर्स। पूछ रहा है सेल स्थिरांक है तो यह क्या होता है, तो देखिए के बराबर क्या होता है, यह कांस्टेंट के बराबर एल बाई ए होता है, या एल बाई ए बराबर क्या होता है, तो आर बटे रो होता है, ठीक है। तो रो यहाँ पर रो, ठीक है, ऐसे। तो देखिए सेल स्थिरांक की इकाई एल बाई एल मतलब लंबाई बटे एरिया क्षेत्रफल, ठीक है, लेंथ बटे एरिया। तो देखिए लेंथ बटे एरिया ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट कौन सा है, नेक्स्ट हमारा एट है। एट में पूछ रहा है कि विलयन की चालकता समानुपाती होती है। तो देखिए विलयन की चालकता किसके समानुपाती होता है पूछ रहा है, तो बताइए। तो देखिए जो आयन की संख्या होती है उसके यह समानुपाती होता है, ठीक है। तो ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट कौन सा है, विद्युत अपघटनी पूछ रहा है, अपघटनी चालकता का मापक है। तो विद्युत अपघटनी चालकता का मापक कौन सा है पूछ रहा है। तो देखिए जो विभव होता है ना वही आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ ऑप्शन बी आपका राइट विभव दिया है, विभव के समानुपाती होते हैं विद्युत अपघटनी। नेक्स्ट हमारा कोलराउश नियम है, तो देखिए इसमें कोई भी ऑप्शन नहीं है तो इसके लिए हम इसको बता रहे हैं, ठीक है। देखिए कोलराउश का नियम क्या होता है आपको यह पहले जानना पड़ेगा, ठीक है। तो कोलराउश में क्या होता है, तो इस नियम के जो अनुसार होता है उसमें कैटायन और एनोन की चालकता के योगफल, कैटायन यानी धनायन और ऋणायन की चालकता होता है उसके योगफल के बराबर होता है, ठीक है। तो देखिए कोलराउश में अगर पूछ देगा तो आप लोग कैसे लिखिएगा, तो डे लेमडा बराबर, ठीक है, लेमडा बराबर लेमडा प्लस, ठीक है, आप प्लस लेमडा माइनस, ठीक है। देखिए यहाँ लेमडा को क्या बोलेंगे, कुल चालकता, ठीक है, और जी यहाँ, यहाँ पर लेमडा प्लस तो इसको बोलेंगे कैटायन की चालकता यानी धनायन की चालकता, लेमडा माइनस यानी ऋणायन की चालकता। आपको सेम ऑप्शन में लेमडा बराबर लेमडा प्लस और लेमडा माइनस ऐसे ही देगा, ठीक है, इससे दूसरा नहीं, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यह किसके समानुपाती होता है, तो धनायन और ऋणायन के योगफल के बराबर होता है, यह समानुपाती नहीं होता है, योगफल के बराबर होता है, ठीक है। यह धनायन हो गया, यह ऋणायन हो गया, इसके योगफल के बराबर खाली कुल चालकता होती है, ठीक है, यही था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट हमारा कौन सा है, ट्वेल्व, देखिए नेक्स्ट हमारा कौन सा था, यहाँ पर टेन हो गया, टेन के बाद इलेवन है, ठीक है। इलेवन में पूछ रहा है विद्युत अपघटन में विद्युत अपघटन में निक्षेपित यहाँ हो जाएगा, यहाँ छः बना लीजिएगा, चको निक्षेपित आयनों की मात्रा निर्भर नहीं करती, माने किस पर निर्भर नहीं करती बताइए आप लोग की प्रतिरोध पर, समय पर, विद्युत धारा पर, विद्युत रासायनिक तुल्यांक पर। देखिए जो प्रतिरोध होता है ना उस पर विद्युत अपघटन जो होता है ना उसकी मात्रा कभी भी निर्भर नहीं करती, यानी ऑप्शन जब आपका ए लग रहा है ना वही सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट कौन सा है, देखिए यहाँ पर ऑप्शन में इस यहाँ से गड़बड़ी हो गया, इलेवन के बाद यहाँ ट्वेल्व आना चाहिए तो वन लिख रहा है, ठीक है, उसके बाद टू लिख रहा है। यहाँ पीडीएफ में थोड़ा गड़बड़ी है, उससे आप लोग को कोई दिक्कत नहीं, लगभग इसमें फोर्टी से फिफ्टी क्वेश्चन आया है, ठीक है, आप लोग यही इतना लेकर आए हैं, ठीक है। आपको नहीं चलना है कि ऑप्शन गड़बड़ा गया तो एथी हो गया, ठीक है, उससे कोई नहीं लेना देना है, ठीक है। देखिए चालकता की इकाई है इसमें पूछ रहा है, तो चालकता की इकाई क्या होती है आपको बताना है, तो आप लोग कमेंट कीजिए। तो देखिए चालकता की जो इकाई होती है वह क्या होती है, तो ओम इनवर्स, क्या ओम इनवर्स, उसके बाद क्या होता है तो सेंटीमीटर इनवर्स, ठीक है, ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स, यही होती है चालाकता की इकाई, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन में कौन सा, तो देखिए ऑप्शन जो यहाँ सी लोग रहा है यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट देखिए दोस्तों, यह बहुत ही आपका विश्वसनीय चैनल है। अगर आप इस चैनल के साथ जुड़कर 20 दिन तक लगभग देखिए आपका बेहतरीन रिजल्ट नहीं हुआ तो देखिएगा, ठीक है। आपका exam बहुत नज़दीक आ गया, इसीलिए हम चाहते हैं कि केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे जो लड़ जाए। आपको एक गेस पेपर भी देंगे जिसमें exam के पाँच सात दिन पहले जो सेम टू सेम वैसे ही आएगा, मात्र आपको बहुत कम उसमें क्वेश्चन हमारा है कि फाइव एम्पियर की विद्युत धारा सी यू एस ओ फोर के घोल से 20 मिनट तक प्रवाहित होती है, कैथोड पर कितना सी यू जमा होगा। देखिए यह न्यूमेरिकल टाइप का है तो इसको आपको मनाना पड़ेगा। यह बहुत बार सब्जेक्टिव में भी पूछा है और ऑब्जेक्टिव में भी पूछा है, ठीक है, इसीलिए हम ऑब्जेक्टिव में भी लेकर आए हैं। तो देखिए सबसे पहले इसमें क्या दिया है, तो आई कितना है यहाँ पाँच एम्पियर दिया हुआ है, यानी धारा पाँच एम्पियर, ठीक है। उसके बाद क्या क्या दिया है, तो ई देखिए, ई आपको यहाँ निकालना होगा समतुल्य भार, तो ई क्या सी यू एस ओ फोर के जब द्रव्यमान निकालिएगा तो कितना हो जाएगा तिरसठ पॉइंट फाइव आ जाएगा। उस बट्टे में समतुल्य भार निकाला जाता है तो दो से भाग दिया जाता है तो कितना आ जाएगा इकतीस पॉइंट सेवन फाइव ग्राम आ जाएगा, ठीक है, इतना हो जाएगा समतुल्य भार। उसके बाद टी निकालिएगा तो टी आपको मिनट में नहीं निकाला जाता है, किस में तो सेकंड में निकाला जाता है। तो 20 मिनट दिया तो सेकंड में बदल देंगे, सेकंड में बदलने के लिए 60 से गुना करेंगे तो छः दूना के बारह सौ हो गया, ठीक है, बारह सौ सेकंड। इतना आप लोग यह लिख लीजिएगा कॉपी में, और नेक्स्ट हम इसे आगे भगाकर सॉल्व कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको फार्मूला क्या पूछ रहा है, तो सी यू पर कितना जमा होगा कैथोड, यानी एम पूछ रहा है, तो एम बराबर वाट पूछ रहा है, तो एम बराबर क्या होता है, तो जेड आई टी आपको बताया गया था। तो जेड बराबर ई बटे एफ, आप इस फार्मूला का प्रयोग करिएगा, ई बटे F into I into T, ठीक है। जो यह ई है यह समतुल्य भार हो जाएगा, एफ है यह फैराडे स्थिरांक जो छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलम के बराबर होता है, आपको पहले भी बताया गया है। आई धारा हो गया और टी समय हो गया, इसमें आपको मान रखना है। तो देखिए मान रखिए, तो देखिए मान रखते हैं तो क्या आएगा, तो देखिए एम बराबर क्या, तो ई बटे एफ, ई इकतीस पॉइंट सेवन फाइव था ग्राम, उसके बाद क्या एफ छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलम, छियानवे हज़ार पाँच सौ, आई कितना तो पाँच एम्पियर था, उसके बाद समय बारह सौ था, ठीक है, इतना था। जब इसको काटिएगा तो यह एक सौ तिरानवे हो जाएगा, पाँच से काटिएगा तो या दो शून्य से दो शून्य यहाँ पर कट गया, ठीक है। आपको अंत में इतना आएगा एक बारह इंटू कितना हो गया, बारह इंटू इकतीस पॉइंट सेवन फाइव, यह बारह बच गया, इकतीस पॉइंट सेवन फाइव बटे एक सौ तिरानवे आ गया, ठीक है, एक सौ तिरानवे कटा, ठीक है। इसको काटिएगा तो कितना आएगा, तो वन पॉइंट एट ग्राम हम इसको सॉल्व किया इसीलिए डायरेक्ट लिख दिया, ठीक है, इतना ही। अगर आप नेक्स्ट चाहते हैं बनाकर तो देखिए क्वेश्चन हम बोल रहे हैं, आप लोग सुन लीजिएगा। दस एम्पियर की विद्युत धारा सी ए सी एल टू के घोल से आधे घंटे तक प्रवाहित होती है, कितना सी ए यानी कैल्शियम कैथोड पर जमा होगा आपको निकालना होगा। उसमें अगर आप लोग देखिएगा तो देखिए कौन सा, तो हम C S C L two वाला के बता दे रहे हैं, ठीक है। उसमें आपको एम पी आई कितना बोले थे तो दस एम पी है, ठीक है। उसके बाद कितना, तो आई हो गया, ई निकालिएगा सी ए सी एल टू के तो चालीस बाई दो हो जाएगा, ठीक है, यानी बीस ग्राम, ठीक है। और टी कितना, तो तीस कितना आधे घंटे यानी तीस मिनट तक, तो तीस इंटू साठ कर दीजिएगा तो कितना अट्ठारह सौ आ जाएगा। उसके बाद फार्मूला रखकर आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट हमारा कौन सा है, तो नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट हमारा है कि देखिए यहाँ पर भी ऑप्शन थोड़ा गड़बड़ा गया, इससे आपको कोई नहीं देना, फिर वन से शुरू हो गया। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई है पूछ रहा है, यानी प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई क्या होती है, तो देखिए प्रथम कोटि की जो अभिक्रिया होती है उसमें क्या होती है, तो सेकेंड इनवर्स होता है, कोई ज़्यादा उसमें पेचिंदा नहीं है, सेकेंड इनवर्स, ठीक है। यही तो देखिए यह ऑप्शन ए जो लग रहा है इसी में आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट कौन सा है, तो नेक्स्ट फिर दो नंबर इसमें पूछ रहा है कि देखिए नंबर से कोई नहीं लेना देना है, ठीक है, आप इससे कंफ्यूज नहीं हो, होइएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कि किसी अभिक्रिया का वेग निम्नांकित प्रकार से व्यक्त होता है, वेग इतना बराबर के ए स्क्वायर इंटू बी, इस अभिक्रिया की कोटि होगी। पूछ रहा है कोटि कैसे निकाला जाता है, तो देखिए यह प्रतिक्रिया जो होता है ना वह टर्म के योगफल के सांद्रता में परिवर्तित हो जाता है। तो देखिए इसमें फाइनली कुछ भी नहीं है, यह क्वेश्चन दिया हो इसकी अभिक्रिया की कोटि, ठीक है, ए के पावर टू इंटू बी। तो इसमें क्या होता है, जो आपका योगफल होता है ना, यह प्रतिक्रिया की कोटि है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन इसको इंग्लिश में बोलते हैं। तो इसमें क्या होती है, तो प्रतिकारक के सांद्रता के योगफल होता है क्या, तो यहाँ यानी यहाँ पर कितना दिया हुआ है, तो दो दिया हुआ है प्लस वन, इसमें कितना है तो वन है, कुछ नहीं है तो जोड़ देंगे वन, कितना हो गया तो तीन हो गया, यानी योगफल को कोटि कहते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन आपका कौन सा सही हो जाएगा, तीन आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, यानी ऑप्शन बी आपका राइट, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट कौन सा है, नेक्स्ट हमारा है कि रासायनिक समीकरण H two plus I two बराबर two H two H I का साम्य स्थिरांक के पी निर्भर करता है, यानी किस चीज़ पर निर्भर करता है। तो देखिए यह जो है यह तापक्रम पर निर्भर करता है, किस पर, तापक्रम पर, यानी ऑप्शन जो आपका यहाँ सी लग रहा है ना वही सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट कौन सा है, नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट हमारा है कि किसी रासायनिक अभिक्रिया का वेग प्रभावित होता है, किस चीज़ से वेग प्रभावित, तो देखिए वेग कभी भी प्रभावित होगा ना रासायनिक अभिक्रिया में, तो यानी तो वह ताप से होगा, किस चीज़ से, ताप, टेम्परेचर से, यानी ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट कौन सा है, नेक्स्ट है कि किसी प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग स्थिरांक निर्भर करता है, यानी जो प्रथम कोटि है उसकी वेग के अभिक्रिया का स्थिरांक निर्भर करता है, तो किस चीज़ पर, तो देखिए वह सांद्रता पर निर्भर करता है, किस चीज़ पर, सांद्रता पर जो अभिकारक होता है उसके, तो यानी ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा, सी राइट, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट हमारा कौन सा है, नेक्स्ट है कि किसी शून्य कोटि की अभिक्रिया की दर होती है, यानी क्या होती है, कभी बढ़ती है घटती है। देखिए यह कभी भी प्लस जीरो माइनस या कुछ भी हो सकता है, बढ़ भी सकता है घट भी सकता है, ठीक है। तो यही पूछ रहा है कि किसी शून्य कोटि की अभिक्रिया की दर होती है तो क्या होती है। तो देखिए यह शून्य कोटि की अभिक्रिया की जो दर होती है वह निश्चित होती है, बढ़ भी सकती है घट भी सकती है, हो सकता है, लेकिन यह हमेशा निश्चित रहता है, आपके हाथ में होता है, ठीक है, बढ़ाना घटाना। नेक्स्ट हम देखते हैं तो नेक्स्ट हमारा कौन सा है, नेक्स्ट है कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए टी हाफ का मान कितना होता है। तो टी हाफ का मान जीरो दशमलव छः तीन नौ बटे के होता है, ठीक है। यही प्रथम कोटि की अभिक्रिया टी हाफ का मान है, ठीक है। यानी ऑप्शन आपका कौन सा राइट हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पर बी आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है, जीरो दशमलव सिक्स नाइन थ्री बटे के, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट कौन सा है, शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई है। तो शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई सभी इन्वर्स में होते हैं, खाली मोल को छोड़कर। तो मोल हो जाएगा लीटर इन्वर्स, उसके बाद क्या, तो सेकेंड इन्वर्स हो जाएगा, ठीक है। दो चीज़ इन्वर्स में होता है। तो देखिए यहाँ ऑप्शन आपका जो डी दिखाई दे रहा है ना, वही आपका सही हो जाएगा। माल लिख दिया है, लेकिन आप लोग इसे मोल पढ़िए, मोल पढ़िएगा, ठीक है, मोल, ठीक है। यानी ऑप्शन जो आपका डी लौक रहा है ना वही सही हो जाएगा, दिख रहा है जो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट हमारा है कि यहाँ देखिए यह जो दिया हुआ है समानुपाती का दिया हुआ है, आप लोग बना लीजिएगा इसको। टी हाफ वन बटे ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है, टी हाफ समानुपाती वन बटे ए स्क्वायर संकेत देता है कि यह क्रिया, यानी यह क्रिया क्या है। तो देखिए यह क्रिया संकेत देता है कि यह तृतीय कोटि के, माने प्रथम कोटि की अभिक्रिया है, द्वितीय, तृतीय या जटिल अभिक्रिया कौन। तो यह एक प्रकार की क्या है, तो तृतीय कोटि की अभिक्रिया है, यानी ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट हमारा है कि एक रासायनिक अभिक्रिया टी समानुपाती वन बाई ए एन के पावर माइनस वन की अर्धवायु टी हाफ होगी, ऐसे लिखा हुआ है टी समानुपाती वन बटे वन के पावर ए के पावर एन माइनस वन, ऐसे लिखा हुआ है कि अर्धवायु टी हाफ समानुपाती होगी, यानी किसके, तो ठीक है। तो देखिए इसको हम बता दे रहे हैं आपको क्या हो जाएगा, तो जो यह होता है एन के समानुपाती होता है, यानी ऑप्शन जो आपका ए दिख रहा है ना वही आपका राइट हो जाएगा, यहाँ स्मॉल एन होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट हमारा है कि निम्नांकित में किसके लिए हिमांक का अवनमन अधिकतम होगा, ठीक है। देखिए हिमांक का अवनमन की टू एस ओ फोर आपको जो यह दिख रहा है ऑप्शन एन, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, इसके लिए हिमांक का अवनमन अधिकतम होता है, ठीक है। चलिए देखिए हम इतना कम समय में रिकॉर्डिंग एथी क्लास डालते हैं ताकि आपको समय के बचत हो सके, ठीक है। देखिए निम्न में कौन सा अनुसंख्य गुणधर्म नहीं है पूछ रहा है, तो कौन हिमांक का अवनमन, प्रकाशीय क्रियाशीलता, वाष्प दाब का अपेक्षिक अवनमन यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, इनमें से कोई नहीं, कौन सा होगा। तो देखिए जो प्रकाशीय क्रियाशीलता होती है यह एक प्रकार का अनुसंख्य गुणधर्म नहीं है, यानी यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट हमारा है कि सामान्य ताप एवं दाब पर किसी गैस के एक मोल का आयतन है कितना है। तो देखिए आपको पहले भी बताया था बाईस पॉइंट चार लीटर के बराबर होता है, यानी ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा तो बी हो जाएगा। आप ये नहीं कि आप लोग डी लगाइएगा, ठीक है, या डी आपका गलत हो जाएगा बाईस पॉइंट एट, ठीक है, बाईस पॉइंट चार होता है। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट हमारा कि निम्नांकित में कौन कोलाइडल, कोलाइडल यहाँ पर घोल नहीं है लिखा हुआ है, ठीक है, तो कोलाइडल घोल पूछ रहा है कि कौन नहीं है, तो आप लोग बताइए कोलाइडल घोल। तो देखिए जो जल होता है यह कोलाइडल घोल नहीं होता है, ठीक है, यानी ऑप्शन आपका जो ए है यही आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट कौन सा है, फिफ्टीन है। फिफ्टीन में पूछ रहा है कि टिंडल प्रभाव प्रदर्शित होता है, यानी टिंडल प्रभाव किस चीज़ से प्रदर्शित होता है पूछ रहा है। तो टिंडल प्रभाव क्या होता है, तो वास्तविक घोल से प्रदर्शित होता है, यानी ऑप्शन जो आपका ये दिख रहा है वही आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट हमारा कौन सा है, नेक्स्ट है कि सिक्सटीन नंबर, सिक्सटीन में पूछ रहा है अपमार्जक को कहा जाता है, क्या कहा जाता है, पृष्ठ, पृष्ठ सक्रियण, कोलाइडन, यहाँ सक्रियण लगा लीजिएगा, ठीक है, निलंबन, इनमें से कोई नहीं, ठीक है, पूछ रहा है कौन होगा, तो पृष्ठ सक्रियण जो दिखाई रहा है हम लिखे हैं ना वही आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट हमारा कौन सा है, सेवेंटीन, सेवेंटीन में पूछ रहा है कि आर्हेनियस परिकल्पना के अनुसार अभिक्रिया का वेग बढ़ता है किस चीज़ को, तापक्रम के बढ़ाने से, तापक्रम के घटाने से, दाब के बढ़ाने से, यहाँ बढ़ाने लिखा हुआ है, ठीक है, या दाब के घटाने से आर्हेनियस समीकरण। तो आप लोग बताइए कमेंट कर कर किस चीज़ से होता है। देखिए आर्हेनियस समीकरण होता है बढ़ने से होता है, किस चीज़ के तापक्रम, यानी ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट है एटीन, एटीन में पूछ रहा है कि तापक्रम के बढ़ाने से अभिक्रिया की गति बढ़ती है, क्योंकि अभिक्रिया की गति बढ़ती है, इसमें दिया हुआ है ऊर्जा टकरा घटने से, यानी किस चीज़ से होती है, तो संख्या इसमें क्या होता है, तो देखिए तापक्रम के बढ़ने से संख्या भी बढ़ जाता है, यानी जो अधिक ऊर्जा वाले टक्कर की संख्या बढ़ता है। ऑप्शन आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा, ठीक है, अधिक ऊर्जा वाले टक्कर का संख्या बढ़ता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट इसमें कह रहा है कि अभिक्रिया का वेग पर ताप के प्रभाव को दर्शाता है, माने किरचॉफ इक्वेशन को, आर्हेनियस समीकरण को, गिब्स समीकरण को, या इनमें से किसको। तो देखिए अभिक्रिया के वेग पर ताप के प्रभाव से क्या होता है, तो आर्हेनियस समीकरण, क्योंकि इस पार्ट में आपको आर्हेनियस समीकरण पढ़ना है, ठीक है, तो आपका ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा, ठीक है, आर्हेनियस समीकरण। नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट कौन सा है, शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए क्या होता है, तो शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए पूछ रहा है इसमें, तो शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए मतलब टी हाफ समानुपाती ए के होता है कि किसके समानुपाती होता है, तो देखिए टी हाफ समानुपाती किसके होता है, टी हाफ समानुपाती ए के होता है, ठीक है। यही आपका राइट आंसर, यानी ऑप्शन जो आपका ए दिखाई दे रहा है ना वही आपका सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट हमारा कौन सा है, ट्वेंटी वन। ट्वेंटी वन में पूछ रहा है कि उत्प्रेरक एक वस्तु है जो क्या करता है, तो उत्प्रेरक एक वस्तु है यानी यह समयावस्था जो दिया हुआ है ना प्राप्त करने के लिए समय को कम कर देता है, अपने काम को जल्दी कर देता है, ठीक है। यानी ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए चलिए और देखते हैं, तो यहाँ खत्म हो गया, ठीक है। पीडीएफ पीडीएफ थोड़ा ऑप्शन इधर उधर था इसीलिए आपको कुछ दिक्कत हो गया। लगभग आपको क्या तो फोर्टी के आसपास में क्वेश्चन था, ठीक है। यहाँ पर आपको तहलका के साढ़े तीन सौ के आसपास में ही कंप्लीट करा दिया गया, इससे बाहर आपको ऑब्जेक्टिव नहीं पूछेगा। इसके तुरंत बाद हम आपको क्या तो एक से दो, दो से तीन पार्ट में पूरा सब्जेक्टिव प्रोवाइड कर देंगे, ताकि आपको एग्जाम का प्रेशर कम पड़ सके या तुरंत आप देखकर आप एग्जाम में अच्छा स्कोर कर सके, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं हम दूसरे पार्ट में।